हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम सीखेंगे कि ASP.NET MVC Core में jQuery AJAX और JSON का इस्तेमाल कैसे करें। तो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वीडियो पर आर्टिकल ऑलरेडी मैंने पोस्ट कर दिया है, आप उसे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक के जरिए जाकर चेक कर सकते हैं। साथ साथ वहाँ पर आपको सोर्स Code की डाउनलोड लिंक भी मिल जाएगी और यदि आपको इस ट्यूटोरियल के रिलेटेड कोई डाउट है तो आप हमें फोरम पर पूछ सकते हैं। आप सभी से निवेदन है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं startup.cs file को ओपन करूंगा। यहाँ पर मैं कुछ नेम स्पेसेस को इनहेरिट करूंगा। सबसे पहली नेम स्पेस है newtonsoft.json.serialization। इसका इस्तेमाल होगा JSON serialization के लिए। अब यहाँ पर कॉन्फ़िगर सर्विसेज मेथड में मैं ऐड MVC function को कॉल करूंगा। अब अगला फंक्शन मैं इस्तेमाल करूंगा ऐड JSON ऑप्शंस। इसका इस्तेमाल मैं Serializer सेटिंग्स को सेट करने के लिए करूंगा। ये बहुत ज़रूरी है, वरना आपका जो JSON प्रॉपर्टीज़ आप बनाएंगे सी शार्प में वो कैमल केस यानी कि फर्स्ट लेटर जो उसका होगा वो स्मॉल ऑटोमेटिकली कर दिया जाएगा जब वो जावास्क्रिप्ट या jQuery में रिसीव होगा। मान लीजिए आपकी प्रॉपर्टी का नाम फर्स्ट नेम है और उसका एफ कैपिटल है, तो जावास्क्रिप्ट में जब वो रिसीव होगा तब उसका एफ ऑटोमेटिकली स्मॉल कर दिया जाएगा। इस वजह से होगा ये कि आपको एरर आने शुरू हो जाएंगे और आपको समझ नहीं आएगा कि ऑटोमेटिकली मेरी प्रॉपर्टी के नाम कैसे चेंज हो रहे हैं। तो ऐसा ना हो इसलिए हमें ये सेटिंग को बिना बोले सेट करना है। तो चलिए अब हम एक Model class सेट करेंगे। इसे मैं नाम दे रहा हूँ पर्सन Model. और अब यहाँ पर मैं प्रॉपर्टीज़ को ऐड करूँगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने दो प्रॉपर्टीज़ बनाई है। सबसे पहले है नेम और दूसरी प्रॉपर्टी है डेट टाइम। दोनों भी स्ट्रिंग प्रॉपर्टीज़ है। अब हम हमारे प्रोजेक्ट में एक नया Controller ऐड करेंगे। यहाँ पर मैं एक एम्प्टी Controller ऐड कर रहा हूँ। उसे मैं नाम दूंगा होम Controller. अब यहाँ पर मैं एक Action method बनाऊंगा जो कि हमारे jQuery AJAX call को हैंडल करेगा। आप देख सकते हैं मैंने रिटर्न टाइप में JSON result सेट किया है क्योंकि हम JSON object रिटर्न करेंगे। साथ ही साथ आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो मेथड है वो एक पैरामीटर एक्सेप्ट कर रहा है नेम, जिसकी वैल्यू हम उसे क्लाइंट साइड से भेजेंगे। यहाँ पर मैं पर्सन Model class का एक ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ।
आप देख सकते हैं मैंने नेम पैरामीटर की वैल्यू को नेम प्रॉपर्टी में सेट कर दिया है और डेट टाइम प्रॉपर्टी में मैंने करंट डेट टाइम सेट कर दिया है। अब इस ऑब्जेक्ट को हम रिटर्न करेंगे, जिसके लिए हम JSON फंक्शन का इस्तेमाल करेंगे। अब मैं एक HTTP POST attribute add कर रहा हूँ, क्योंकि ये हमारा Action method POST कॉल को हैंडल करेगा। अब मैं हमारे प्रोजेक्ट में एक View ऐड करूँगा और टेम्पलेट में मैं एम्प्टी विदाउट Model ऑप्शन को सिलेक्टेड रखूँगा। पार्शियल View और लेआउट पेज ऑप्शंस को मैं अनचेक रखूँगा। अब यहाँ पर मैं एक टेक्स्ट बॉक्स को ऐड कर रहा हूँ। इस टेक्स्ट बॉक्स का इस्तेमाल हमारे नेम की वैल्यू को इनपुट करने के लिए होगा और बिल्कुल उसके नीचे मैं एक बटन ऐड कर रहा हूँ और इस बटन के क्लिक होने पर AJAX कॉल किया जाएगा। आप देख सकते हैं मैंने jQuery min फाइल को इनहेरिट कर दिया है। अब यहाँ पर मैं jQuery document ready event handler बना रहा हूँ। अब मैं बटन को एक क्लिक इवेंट हैंडलर असाइन कर रहा हूँ। अब यहाँ पर मैं डॉलर डॉट AJAX फंक्शन का इस्तेमाल करूँगा, जिसके ज़रिए हम सर्वर साइड को AJAX कॉल करेंगे। सबसे पहले मैं टाइप सेट कर रहा हूँ, जो कि होगा POST. अब डेटा एट्रीब्यूट में मैं हमारे पैरामीटर को सेट कर रहा हूँ, जिसमें मैं टेक्स्ट बॉक्स की वैल्यू को असाइन कर रहा हूँ। अब मैं सक्सेस इवेंट हैंडलर को सेट कर रहा हूँ। यहाँ पर मैं जो भी रिस्पॉन्स रिसीव होगा उसमें से नेम और डेट को सेपरेट करके एक मैसेज में डिस्प्ले कर दूंगा। आप देख सकते हैं मैं मैसेज को क्रिएट कर रहा हूँ।
बिल्कुल उसी तरह मैंने फेलियर और एरर के लिए भी इवेंट हैंडलर्स बना दिए हैं। और इसी के साथ हमारा प्रोग्राम रेडी होता है। तो चलिए इसे रन कर कर चेक कर लेते हैं। सबसे पहले मैं मेरा नाम इनपुट करूंगा और उसके बाद मैं गेट करंट टाइम बटन पर क्लिक करूंगा। तो आप देख सकते हैं मेरा नाम करंट डेट टाइम के साथ में डिस्प्ले हो रहा है अलर्ट मैसेज बॉक्स में। इसी के साथ हम वीडियो के अंत में आते हैं और उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो आज हमने सीखा कि किस तरह हम jQuery AJAX और JSON का इस्तेमाल करके Controller को कॉल कर सकते हैं। साथ ही साथ हमने सीखा कि किस तरह हम jQuery AJAX का इस्तेमाल करके क्लाइंट साइड से डेटा को Controller तक भेज सकते हैं।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। जल्द ही मिलेंगे अगले वीडियो में।